दोस्तों ये कहवत आप लोगों ने सुने होगी जिसका मुझे थाइंत जार वो घड़ी आ गई जी हाँ UPSC की वो घड़ी आ चुकी है जो की पूरे साल वेट करनी के बाद में जो फाइनल रिजल्ट आता है और फिर उसके बाद में जो सब के चहरे पर जो खुसी आती है जिन्होंने महनत के थी तो वो फाइनल रिजल्ट जो है UPSC ने डिकलेर कर दिया है UPSC की वेबसाट पर जाओगे आप लोगो यहाँ पर फाइनल रिजल्ट देखने को मिलेगा इसको डिरेक्टल डाउनलोड कर सकते हैं वैसे मैं टेलिग्राम पर भी आप लोगो प्रोवाइड करा दूँगा तो कम्प्लीट रिजल्ट की जो PDF है वो आप लोगे सामने हैं आपको जन्रल केटेगरी में जो हैं वो 347 केंडिडेट हैं एकनोमिकली वीकर केटेगरी में आप लोगों यहां पर 115 है इसी के साथ में आप लोगों देखने को मिलेंगे OBC में 303 SC में 165, SC में यहां पर 6 हैं टोटल मिलाकर 1016 केंडिडेट हैं जिनका लिस्ट में आप लोगों को यहां पर नाम नजर आएगा यह result जो है यह आप लोग का जो declare किया गया है final result 2030 का है आप लोगों पता है 24 का exam अभी होने वाला है तो उसके चलते आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं अभी सब के दिमाग में एक तो important बात याती है कि सरब की बार IES कितने बने तो total मिलाकर 180 लोग जो है वो IES बने IFS कितने बने तो यहां पर 37 IFS बने और IPS जो है वो total आप लोगो 200 लोग यहां पर IPS बनते वे नजर आएंगे अब यहां पर एक interesting चीज कि सब के मन में रहता है कि आर यह बता दो कि यहां पर अब की बार टोपर कोन है रैंक कोन है जिसके सब जगे आप लोग यहां पर नहीं कि सोर मस्तावा नजर आएगा तो है आधित्य सिरीवास्तव आधित्य सिरीवास्तव और इसी के साथ में अनिमेश अब की बार आप लोग को देखने को मिलेगा कि जो normally last two years से आप लोग यहां पर देख रहे थे लड़किया टोप कर रही थी पर अब की बार यह जो बाजी है यह लड़के ने मार ली है तो कहीं नगे आप लोग बोल सकते हो कि लड़किया जो है वो अब की बार जादा मेहनत करते में नजर आएं और पूरी लिस्ट जो है यह आप लोग के सामने है अगर आप लोग इसको ध्यान से देखोगे तो इस तरीगे से आप लोग यहां पर समझ सकते हैं टोटल जो नाम है अगर देखोगे last rank जो की एक तरीग से lucky guy जो last वाला है एक बार इसको भी देख लेते हैं कि last में lucky one कौन है जिसका नाम आप लोग के ending में देखने को मिलेगा तो यहां पर last one आप लोग को देखने को मिलेगा तो यह है महेस कुमार और आदित्य गुमार तो यहां पर आदित्य अनिल और महेस यह last है आप लोग को टोप करते वे नजर आ रहें तो ये काफी शानदार एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि महनत रंग लेकर आई है उन लोगों की जिन्होंने इस चीज के लिए पूरा जी तोड़ लगा कर महनत की थी तो ये result final होता है कि इस merit में एक बार नाम आ जाए इसके लावा यार जिन्दकी मोर कुछ नहीं चाह लिए और इसी के साथ में हाँ पर आप लोगो पता है कि रिजर्व लिस्ट भी हाँ पर UPSC के द्वारा रखी जाती है तो वो रिजर्व लिस्ट में भी आप लोगो देखने को मिलेंगे क्योंकि कई सारे रिजर्व होते हैं कुछ लोग जो होते हैं वो अपनी सर्विस उसके बार दें फिर UPSC में उनकी 56 रेंक आप लोगो देखने को मिली थी तो इस तरीके से रिजर्व केटेगरी भी आप लोगो इहां पर देखने को मिलती है इस पर्टिबलर लिस्ट के अंदर में जिसका सेलेक्शन होगा है और जिसका सेलेक्शन नहीं हुआ है वो फिर स इसके लावा अगर आप लोग सीरिस तरीके से तयारी करना चाहते हैं तो स्टडी लवर के कोर्सिज आप लोग की हेल्प करने के लिए अब आप लोग के लिए अविलेबल हैं यहां पर जिसमें 6 स्टेट पीसे के कोर्सिज हैं जो की 22 तारिक से स्टार्ट हो रही है और इस तरीके से आप लोग के लिए अपोर्चुनूटी है अभी आप लोग के सामने रिजल्ट भी आ गये हैं यहां पर SLV अप्लिकेशन को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं बहुती अच्छे से यहां पर 4.9 की रेटिंग के साथ में शांदार तरीके से आप लोग का प्यार बन स्टार्ट होने जा रही है तो उसको भी आप लोग जुरूर एंज्योई करिएगा ठीक है